अस्सलाम वालेकुम तो आज हम मज़ेदार सी मीठी रेसिपी बना रहे हैं जिसका नाम है rasmalai, जिसको rasmalai भी कहते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये हमारा दूध रात को फट चुका था तो हमने इसकी rasmalai bnane ka सोचा है। आप भी इसी तरह rasmalai बना सकते हैं। अगर आपका दूध फट जाए या कुछ भी हो जाए तो सबसे पहले इसको हमने एक मलमल के कपड़े में रख के छान लिया था और फिर इसको ओवरनाइट फान कर रख दिया। आप अगर अर्जन बनाएं तो अर्जन आप इसको पूरी तरीके से निचोड़ कर इसका पानी निकाल सकते हैं, पूरे ज़ोर लगा कर निचोड़ सकते हैं ताकि इसका पानी अच्छे से निकल जाए और ये अच्छी तरीके से रेडी हो जाए। और अगर आप दूध फाड़ कर बनाना चाहते हैं तो उसका तरीका ये है कि एक किलो दूध में टू और थ्री टेबल स्पून लेमन जूस या विनीगर ऐड करके उसको मुसलसल चलाते रहें और दूध फट जाएगा। फिर आप यही प्रोसेस कर सकते हैं। इसके बाद हमने इसको निकाल कर अच्छे से मसल लेना है इस तरीके से दो तीन मिनट तक, और फिर हमने इसमें वन टीस्पून कॉर्नफ्लावर ऐड करना है और इसको अच्छी तरीके से फोल्ड करके मसल लेना है इस तरह देखें। और अब हम इसकी गोलियां बना लेंगे। आप अपने साइज़ के मुताबिक बनाएं, लेकिन प्रीफर करें छोटी बनाना क्योंकि ये चाशनी में जाके फूल जाती हैं। इस तरीके से हमें गोलियां रेडी करनी है। ये देखिए ये सारी रेडी हो चुकी है। अब हम इसकी चाशनी की तरफ जाते हैं। तो हमने एक पॉट ले लेना है जिसमें टू कप चीनी ऐड करनी है और डेढ़ लीटर जितना पानी ऐड करेंगे। और फिर हम इसको दो तीन मिनट तक चलाएंगे चम्मच इसका, और फिर इसके बाद इसको उबाल आने तक पकाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें चम्मच चलाते रहना है। अब ये तो बॉईल होती रहेगी। अब हम जाते हैं अपनी दूध वाली रबड़ी की तरफ। तो ये देखिए हमने हाफ के जी दूध ले लिया है यहाँ पर। तो हम इसको हल्का सा इसमें बॉईल आने देंगे। ये देखिए इसमें हल्का सा बॉईल आ चुका है। अब हम इसमें वन टीस्पून इलायची पाउडर ऐड करेंगे।
और इसको मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें one pinch yellow food colour add करेंगे, क्योंकि इस, इसको ऐड करने से इसका कलर बहुत ही अच्छी तरीके से आता है और बाज़ार में भी यही कलर यूज़ किया जाता है। अब हम इसमें थोड़े से आलमंड्स और पिस्ताशियो ऐड कर देंगे और इसको पकने देंगे। इसको हमने थोड़ा सा गाढ़ा कर लेना है। अब देखिए इस पॉइंट पर हम इसमें हाफ कप शुगर ऐड करेंगे और इसको दो तीन मिनट तक चलाएंगे ताकि शुगर अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए। इसको थोड़ी देर तक हम पकने देंगे क्योंकि शुगर डलने के बाद दूध बहुत पतला हो जाता है, इसलिए हम थोड़ी देर तक इसको पकाएंगे। और ये देखिए हमारी चाशनी बहुत ही अच्छी तरीके से उसमें उबाल आ चुका है। अब हम इसमें गोलियाँ ऐड करेंगे rasmalai की। ये हमने सारी ऐड कर दी। अब हम इसको कवर कर लेंगे और थोड़ी थोड़ी देर में हम इसको चेक करते रहेंगे। हमने चम्मच नहीं मारना है इसमें, वरना ये टूट जाएगी। अब देखिए ये हो चुकी है। अब हम एक आइस बाउल लेंगे जिसमें आइस ऐड करेंगे और थोड़ी सी चाशनी ऐड करने के बाद सारी गोलियां ऐड कर देंगे। ये हमने ट्वेंटी मिनट तक रख दी थी। अब हम इसको सारा निकाल लेंगे इसमें से जूस इस तरीके से और इसको एक बाउल में सेट कर देंगे। ये देखिए ना टूटी है ना कुछ डैमेज हुई है, कितनी अच्छी तरीके से बनी है। अब हमने जो रबड़ी तैयार की थी वो इसमें ऐड कर देंगे और ये देखिए हमारी rasmalai रेडी हो चुकी है। अब हम रबड़ी ऐड करने के बाद टू था टू आवर्स तक रेफ्रिजरेटर में रखेंगे इसको ताकि ये ठंडी हो जाए। ये देखिए ठंडी होने के बाद कितनी अच्छी तरीके से रेडी हो चुकी है। हम इसको सर्व करेंगे और उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी होगी। ये बहुत ही झटपट रेडी होने वाली रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
Yummy.